आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं मनी लॉंडरिंग मामले की जिसमें रोवर्ट वाडरा से लगातार पूछताच की जा रही है अब तक तीन दोर की पूछताच हो चुकी है शनिवार को भी वाडरा से मिर्थन सवाल जवाब किये गए करीब साड़े कई घंटे तक वाडरा से एडी के दफ्तर में रहे और वाडरा से सवाल पूछे करें सवाल पर सवाल बार-बार एडी के सामने पेशी सच जानने की कोशिश करतें एडी अफसट लंदन की प्रॉपर्टी के बारे में पूछताच मनी लॉंडरिंग केस में अब तक तीन दौर की पूछताच का सामना रॉबर्ट वाडरा कर चुके है एडी के दफ्तर में उनके सामने सवालों की बोचार हो चुकी है लेकिन अभी तक एडी के अफसर वाडरा के जवाबों से पूरी तरह संतुष नहीं दिखे है यही कारणे की एक बार फिर वाडरा को पूछताच के लिए सोमवार को बुलाया गया है जबकि इस सपहले रॉबर्ट वाडरा से शनिवार को सवाल जवाबों का मेराथन सिलसिला चला करीब सुबह पोने 11 बजे वाडरा एडी के सामने हाजिर हुए और रात 8 बजे के करीब वाडरा एडी के दफटर से बाहर निकले वाडरा से तीन दौर की पूछताच हो चुकी है पहले दिन यानि 6 फरवरी को वाडरा एडी के सामने पेश हुई थे तब उनसे 6 गंटे तक सवाल जवाब किये गये थे पताया जा रहा है कि इस दोरां 42 सवाल पूछे थे जबकि अगले दिन यानि 7 फरवरी को भी E.D. ने वाडरा को बुलाया और एक बार फिर कुछ सबूतों के साथ सवाल पूछे इस दिन दो चरणों में 9 घंटे पूस्ताच की कुल मिला कर अब तक वाडरा से 24 घंटे की पूस्ताच हो चुकी है लेकिन प्रवतर निदर्शालय के अपसर आगे भी पूस्ताच करना चाहते हैं इसके लिए एक बार फिर सुमवार को वाडरा को एडी के दफ्तर जाकर सवालों का सामना करना पड़ेगा वही 12 फरवरी को उन्हें बीकानेर लेंडिस के मामले में जैपूर जाकर एडी के सामने अपना पक्ष भी रखना होगा जाहिर है कि जो पूस्ताच की जा रही है ये तमाम फाइंडिंग्स जो रॉबर्ट वाडरा से पूस्ताच में एडी को हासिल हुई है ये सभी 16 फरवरी को कोट के सामने रखनी होंगी और 16 फरवरी को ही जो एडी की फाइंडिंग्स हैं E.T. को पूछताच में क्या कुछ मिला है उसी से डिसाइड होगा कि आगे प्रवर्तन इदेशाले रॉबर्ट वाडरा के खिलाफ किस तरह की कारवाई करने जा रही है या नहीं वीडियो जनलिस अतुल के साथ रॉमान उल्ला खान नियूस नेशन दिल्ली